हलो स्रेंड्स, नमस्कार साथियों, आप सभी का वाइफा स्टेडी UPSC और अनेकेंट्बी के इस प्लेट्फॉम पर हार्दिक स्वागत, हार्दिक अबिनंदन, मैं हूँ अभी से कुमार जैन, फेकल्टी फोर UPSC Civil Services Administration. सु, अफेर का ये अडिशन, जहां पर आप डेवी सीखते हैं, किस तरह से जितनी भी दुनिया भर के अंदर, जो भी घटनाए घटती हैं, चाहे नेशनल एवेंट हो, चाहे इंटरनेशनल एवेंट हो, चाहे पर्टिकुलर किसी स्टेट से रिलेटेड हो, उसको किस तरह से अपने प्रेलिंस में में और बेसिकलि अपने इंटर्वियू तक यूटिलाइज कर सकते हैं उसका होलिस्टिक विसलेशन यहां पर मिलेगा इस एडिशन के अंदर आपको पूरा का पूरा कवरेज चाहे पी एबी का हो चाहे पी आरिस का हो चाहे जितनी भी आपकी ओफिशल वेबसाइट सो उसके अलावा दो महतपूर न्यूस पर दहिंदू और इंडियन एक्सपेस का कवरेज भी यहां पर आपको मिलेगा तो फटा फट से अपने साथियों को शेयर कर दीजे ताकि मैक्सिमम लोग इस सेशन का बेरिफिट यहां पर उठा सके सबसे पहले हम बात सब्सक्रिप्शन लेते हैं इस से आपको 10% का डिसकाउंट और अगर आप यूपसी के टेगरी में लेते हैं तो आपको मेरी परसनल मेंटरसिप भी यहां पर अवेरेबल रहेगी तो अपने ज्यादा से ज्यादा साथियों को शेयर कर दीजे ताकि आप मैक्सिमम टू मैक् सके साथ में वेसी किली आपको टेसिरीउस मिलेंगी डाूट सेशन आपको देखने को मिलेंगे और साथ में आपके प्रोपर फॉर्मेट में आपको नो्ट्स भी यहां पर प्रवाइड कर दिंगे तो अब सब लोगों को शेयर कर दीजिए और ध्यान रखना यह के एडिशन है उनिंटर्प्टेड चलता रहे इसमें किसी भी प्रकार का कोई विग में ना आए ठीक है तो चलिए आपको अनकेबी प्लस के सब्सक्रिप्शन के लिए करना क्या होगा बहुत सिंपल चीज है सबसे पहले आप अपना फोन खोलिए गूगल पे स्टोल पर है आपका स्टेट PCS आपको यहां पर अपनी केटेगरी सलेक्ट करनी है जो होगी आपकी UPSC CSE उसके बाद आपको क्लिक करना है गेट सब्सक्रिप्शन पर जैसे आप इस पर क्लिक करोगे उसके बाद बेसी लिए आपको अलग अलग पेकेजिस यहां पर विजिबल होगे 1 month, 3 month, 6 month, 12 month and 24 month और नीचे लिखावा मिलेगा have a referral code जहां पर आपको put करना है मेरा referral code AKJ10 जैसे आप इसको apply करोगे वेसे ही जितने भी आपको यहां पर prices visible होगी उन सब पर 10% discount आपको visible यहां पर हो जाएगा new prices आप यहां पर देख सकते हो, this is for 12 month, this is for 24 month यह आपके लिए best suitable option देखने को मिलेगा तो जादा से जदा आपने friends को share कर दीजिए ताकि maximum to maximum लोग अने केवी प्लस के subscription के मांध्यम से अपने सब लोगो साकार कर सके, so आईए let's crack it, so चलिए स्टार्ट करते हैं आज के addition को ले इस मैंने यहां पर किया है, तो सबसे पहले आप देखोगी, आपने इंडो चाइना को लेकर इतना सारा border dispute हमने देखा, इतने लेवल की, जो कमांडर लेवल पर हमारी बारता हैं चल रही हैं, उसको लेकर हमारे विदेश मंत्री के द्वारा क्या statement दिया गया, SJC के द्वार करती है, यहां पर लिखा हुआ है, इंडिया will not accept less than bottom line in talks with China, मतलब simple सी बात है, पहली बात तो उन्होंने बोली है, यह काफी complicated issue है, आपको पता होना चाहिए, यह एक basically UPC के द्वारा ऐसे भी पूछा जा चुका है, बिने आपको दिखाया था, UPC ने ऐसे पूछा था, border management a complex task ठीक है, border management a complex task, ठीक है, border management क्या है, अब काफी एक जटिल task आपको देखने को मिलेगा, border management a complex task, जहां पर आप यूज कर सकते हैं, इनोरी भी यही statement यहां पर दिया, कि यह बहुत complicated issues है, इनको time लगेगा, ठीक है, और basically हम उसी रास्ते पर जाएंगे, जो हमारे लिए क्या हमारे interest के लिए होगा, ठीक है, तो basically S.A. S.N.K.A.R. साब ने यहां पर clear किया है, कि चाइना के साथ अभी वारता और भी लंबी चलने वाली है, उन्होंने सारी चीजों को reveal नहीं किया है, उन्होंने अरुनाचल प्रदेश का भी reference दिया है, कस्मीर का भी reference यहां पर दिया ह है, और साथ में बताया है, कि अभी वारता लंबी चलेगी, इतने सारी commander levels की talk होने के बावजूद भी अभी तक कोई conclusion नहीं निकल पाया है, तो उस चीज़ को लेकर इन्होंने clearly hint दिया है, कि border dispute काफी complex है, ठीक है, लदाक वाला हो गया, अरुनाचल वाला हो गया, और मैंने आपको पूरा का पूरा सिखाया भी था, चाइना के साथ जो हमरा water dispute है, आपको पता होगा, मैंने इसको तीन भगों में बाटा था, एक Western सेक्टर, एक आपका Middle सेक्टर, और आपको ध्यान हो, अनिकेर्मी की special classes के अंदर में इंडो चाइना bilateral relations discuss कर चुका हूं, तो आप अनि नेटेल में इंडो चाइना को लेकर जितने भी मुद्दे हैं, पूरा का पूरा border वाला, ठीकर river dispute वाला bilateral relations को मिने डिसकस किया है 1947 से लेकर अब तक का सरापार, नहरू जी के टाइम पर क्या रहा, पंसील सब्जोते को लेकर क्या-क्या विसेस्ता है नहीं, अभी जो नए प आप से important मुद्धा आप देख रहे हो, farmers का agitation लगातार चल रहा है, ठीक है, धीरे-धीरे, all India के अदर, धीरे-धीरे सारे region के अदर ये देखने को मिल रहा है, reasonable level पर भी आपको protest देखने को मिलेगा, तो आप देखोंगे, farmers ने यहाँ पर demand की है कि Parliament का special session बुलाया जाए, संस farmers ने यहाँ पर demand करी है, और बोला है, अगर इन तीनों कानूनों को वापस नहीं विया गया, तो basically वो पूरी तरह से, जो भी रास्ते देली को connectivity देते हैं, उनको पूरी तरह से chop down कर देंगी, तो आप देखोंगे, one week after they begin protest, एक week पूरा हो चुका है, ठीक है, on the borders of Delhi, आपने देखा होगा, सिंगु बोर्डर पर ये dispute आपको देखने को मिल रहा है, पुरा का पूरा प्रोटेस्ट आपको देखने को मिल रहा है, तो यही उन्होंने मांग की है, कि तीनों के तीनों agriculture, जो कानून है, जिनको basically 27 September को हमारे लाश्पती जी के दोरा मंजूरी दी जा चुक तो यह चीज आप लोगों से पता होनी चाहिए, ठीक है, नेक्स चीज आपन देखेंगे, ठीक है, यह काफी important हुद्दा है, ध्यान रखना इससे caution पूछा जा सकता है, यहाँ पर कुछ important चीज़े बताऊंगा आपको, पिज़र COVID-19 vaccine के बारे में, बिटेन ने इसका emergency authorization जो क आप लोगों को यार्द होगा, कल मैंने आपको सिखाया था, कि किसी भी vaccine के trials के बाद, जब उसके successful trial हो जाते हैं, उसके बाद जो भी वहाँ पर regulatory authority होती है, उसको approval देनी होती है, ताकि वो vaccine लोगों तक पहुँच पाए, लेकिन इसको approval में काफी सरा time लगता है, क्योंकि ज authority का पूरा नाम क्या है, जो आपके drugs related है, पूरा नाम full form लेकर बताईएगा, कल ही मैंने आपको बताया है, भारत के इंदर यही authority है, जो approval देगी किसी भी vaccine को या किसी भी drug को लेकर, ठीक है, तो वेसे ही ब्रिटेन ने, जो पिपजर का COVID-19 vaccine है, उसको basically approval यहाँ पर दे दी है अब basically, wide scale price का distribution स्टार्ट हो जाएगा, प्राइम मिनिस्टर साब ने basically, जो महां के प्राइम मिनिस्टर साब ने, Boris Johnson, उन्होंने भी basically बोला है, कि UK की जो medicine authority है, उसने basically इसको approval दे दिया है, और basically पूरे के पूरे वर्ड के लिए एक नई आसा की किनडिये vaccine यहाँ पर लेकर आ granted emergency use, approval to Pfizer, BioNTech vaccine, जिसकी effectiveness को 95% यहाँ पर बताया गया था, ठीक है, just 23 days हुए है, पिपजर ने अपना जो data publish किया था, final stage के clinical trials का, और just 23 days में पिपजर की जो vaccine है, उसको emergency approval दे दिया है, UK की जो medicine and healthcare products regulatory agency के द्वारा, अब Britain ने बोला है, काफी जल्दी vaccination यहाँ पर start हो जाएगा, सबसे पहले उन लोगों को दिया जाएगा, जिनकी risk काफी ज्यादा high है, तो आप देखूगे, लगबग 8 leg doses from Pfizer's manufacturing center जो Belgium में तयाह हो चुके है, उनको distribution का काम काफी जल्द चालू कर दिया जाएगा, तो ध्यान लगना है, प्रिपजर को COVID-19 के emergency authorization के approval यहाँ पर मिल गई है, as a COVID-19 vaccine के रूप में, next week से इसका rollout start यहाँ पर हो जाएगा, तो that is the most important news आप लोगों को ध्यान में होनी चाहिए, इसके अलावा, आप देखोगे, the approval of a short for use close to a year since the novel coronavirus emerging होआ चाहिए, तो आप देखोगे, इसके कुछ important चीज़े बताने माना हूँ, इसके storage को लेकर, आप देखोगे, भारत के अंदर इस vaccine को अगर लेकर भी आते हैं, लेकिन इसके storage को लेकर काफी बड़ी दिक्रत है, storage को लेकर जुसका temperature आपको देखने को मिलेगा, minus 70 degrees Celsius के आसपास, minus की बात कर रौंग है, उसके यहां पर जो मैं सारी चीज़े बताई है, आपको ध्यान रखना है, कौन सी authority ने approval दिया है, vaccine का नाम क्या है, और Britain ने basically approval वहां पर मिल चुका है, तो ध्यान रखेगा, that is most important, उसके बाद, UK से लेकर ही, एक और important news, आप से पूछा जाएगा कि भारत ने, Republic दे आने वाला है, 26 जन्वरी आने वाली है, तो भारत ने किसे 26 जन्वरी के Chief Guest के रूप में invitation भेजा है, तो वो है UK के Prime Minister Boris Johnson साब तो आप देखोगे, UK Prime Minister Boris Johnson invited as Chief Guest for Republic Day, आप से caution में पूछा जा सकता है, ठीक है, आप इसके लिए London को इसका जवाब देना है, भारत में invitation भेज दिया है, इंडिया ने इन्वाइट किया है UK के Prime Minister Boris Johnson साब को Chief Guest के रूप में Republic Day celebration जो जन्वरी 2021 में होगा, ठीक है, तो विसिकली ये आप देखोगे काफी important होगा भारत और विसिकली UK के relations को लेकर, और invitation was extended last Friday during the telephonic conversation, यहाँ पर बातचीत हुई थी हमारे प्रधार मंत्री जी और विसिकली UK के Prime Minister के मन थे और आप देखोगे, अभी तक British High Commission से कोई confirmation नहीं मिली है, बट India की तरह से invitation जा चुका है, काफी जल्दी इस पर reply भारत को मिल जाएगा, आप देखो, it has been learnt that before this invitation, discussion were underway for visit by Mr. Johnson for the Rai Sina dialogue, आप लोगोने इस dialogue का नाम सुना होगा, Rai Sina dialogue, ठीक है, Rai Sina dialogue काफी important है, और Rai के अंदर हमारी जो Parliament की building बनी हुई है, या पूरा का पूरा structure आपको देखने को मिलेगा, वो कहाँ पर बनी हुई है, Rai Sina की पहाडियों पर, उसी से इस dialogue का नाम आया था, Rai Sina dialogue, जो भारत के security perspective से, strategy perspective से काफी important है, New Delhi में ये संपन होता है, तो आपको पता होना ची, Rai Sina dialogue क के बारे में, Rai Sina की पहाडियों से इस dialogue का नाम क्या रखा गया, Rai Sina dialogue, और ये Rai Sina की हिल्स का आपर है, जहां पर आप संसरत की bending देखते हो, ठीक है, राश्पती भावन देखते हो, वो पूरा का पूरा Rai Sina हिल्स पर ही बना हुआ है, महा पर पहले Rai Sina की पहाडियों इस के आप देखोगे, कुछ और इंपोर्टन चीजिया आपको देखने को मिलेगी, भारत और UK की पार्टनर्सिप को लेका है, क्योंकि आप देखो, किसी भी कंट्री को एक special status है, जब आप particular किसी occasion पर, आप उन्हें एक मुख्य अतीती के रूप में invite करते हो, तो that is most important cooperation between two countries तो आप देखोगे, defense को लेकर हुआ, हमारी cyber को लेकर हुआ, हमारी trade deal को लेकर हुआ, काफी सारे important instances है, और basically अभी और importance बढ़ जाती है, क्योंकि जब Britain basically UK से बाहर हो चुका है, Brexit हो चुका है, उसके बाद basically भारत को EU और Britain, दोनों को अलग-अलग पलडों से देखना होगा, क basically काफी सारे agreement भी यहां पर देखने को मिलेंगे, ठीक है, तो उसको लेकर यहां पर एक detail बताया गया है, ठीक है, यह basically क्या-क्या चीज़ें यहां पर देखने को मिल सकती है, ठीक है, तो यह एक अच्छा sign है भारत और UK के द्वी पक्सिये या bilateral relations को लेकर, तो आपको जन्द एक और important चीज़ आप देखोगे, अभी basically भोपाल गेस राजदी का आप लोगो ने नाम सुना होगा, 1984 में जो basically फैक्टरी थी, वहां से गेस रिलीज हुई थी, 1984 के अंदर भोपाल के अंदर जो कारबाइट फैक्टरी थी, वहां से गेस रिलीज हुई थी, जिसका नाम था मिथाल आइसो साइने, ठीक मिथाल आइसो साइने जो गेस थी, जो basically काफी बड़ा वहां पर उसने ब्लास्टर किया था, तो आप देखो बोपाल गेस रिजास्टर सर्वाइगर्स, टेक पार्ट इने प्रोटेस्ट नियर दे, यूनियन कारबाइट फैक्टरी इन दे सिट बोपाल की जो यूनियन कारबाइट फैक्टरी ते जिसको बंद कर दिया गया था, तो 36 साल हो चुके हैं बोपाल गेस राजदी को जहांपर मिथाल आइसो साइने गेस रिलीज गूई थी, और इस पर आपने देखा होगा, एक मूवी भी आई थी, मूवी का नाम तो मुझ है, जब हमारा संग्राम की बात करते हैं, आठ अगस 1922 को भारत छोड़ो आंदोलन शुरू हुआ था, तब दिली चनो का स्लोगन आपके देखा होगा, वापस से फार्मर्स स्लोगन को वापस से रिटरेट किया है, और पंजाब फार्मर्स बेसिकली यहां पर स्लोगन यू तो वापस से दिली चनो का स्लोगन जो वेसिकली भारत छोड़ो आंदोलन में पपुलर हुआ था, वापस से धीरेटरे अपना मोमेंटम पकड़ रहा है, तो आप देखूगे, काफी मात्रा में वूमन प्रोटेस्टर्स भी आपको दिखाए देगी, दिली की जो सिंगलू पंजाब वर्यानक के आसपास का रीजन है, तो वूमन प्रोटेस्टर्स सीनेट फार्मर एजिटेशन होंदा है, सिंग्हू बोडर आफ न्यूजरी और वेडनेस्ट है, तो यह सारा का सारा प्रोटेस्ट है, तो आपको यह सारी चीजे में बता रहा हूं तकि आप यूज कर सकते हो, ठीक अपने आंसर के अंदर, ठीक है, आगे, उसके बाद अभी बेसिकली दरहीं के अंदर आटिकल देखने को मिला, जिसमें S.J.S.N.कर साफ का एक आटिकल था, यह बेसिकली उनसे सवाल पूछे गए, ठीके दरहीं के तरफ से, पर्टिकुलर्णी जितने भी challenges देखने को मिल रहे हैं चाहे China को लेकर हो चाहे globally challenges देखने को लेकर हो तो आप देखो यहां पर वो क्या जवाब देते हैं किनकी चीलों पर चर्चा की उन्होंने यहां पर बोलते हैं कि complicated issues will take time to sort out पहनी चीज़ क्योंकि जो border वाला issue है वो काफी complex मुद्दा है ठीक है काफी जटिल मुद्दा है तो उन्होंने बोला it will take time second चीज़ उन्होंने बोली mutually respectful and mutually sensitive path is best for long term future mutually respect मतब एक दूसरे country का सम्मान करना mutually sensitive मतब एक country दूसरे country के जो मुद्दे हैं उनको sensitively deal करें ऐसा नहीं है कि basically उनको कुछ समझे ही नहीं तो इन सब चीज़ों को लेकर basically हमारे विदे पर बात कुई negotiation with China are ongoing वो क्या कोते हैं चाइना के साथ हमारी बारता चल रही है ठीक है और basically उन्होंने ये बोला hint दिया कि अभी इसको और भी कई साल लगेंगे इस मुद्दे को solve होने के अंदर ठीक है उन्होंने basically उनकी book ठीक है the India way strategies for uncertain world where he lays out a treatise for India foreign policy directly आप से पूचा जा स सकता है उनकी book के बाद में book का नाम आपको देखने को मिलेगा the India way strategies for an uncertain world ये book basically जो एसे संकर साफ किये जहां पर उन्होंने भारत की foreign policy को जिक्र किया कि कि किस प्रकार से भारत की foreign policy आपको देखने को मिलेगी उन्होंने basically यहां पर government का जो मूँ था Article 370 को लेकर citizenship amendment act को लेकर trade protection को लेकर वो यहां पर different करते हैं government के support में आते हैं यह सारी चीज़े सही ठीक है तो basically उनसे लेकर कुछ questions यहां पर किये ठीक है in your book you speak managing China's rise तो आपको ध्यान रखना है उनकी book का नाम यार्ण रखना है ठीक है लाइक नहीं पूचा जा सकता है the India way the India way strategy for an uncertain world strategy strategies for uncertain word यहां पर लिखा हुआ है आप यहां पर देख सकते हो strategies for an uncertain word ठीक है strategies for an uncertain word ठीक है तो यह book का नाम आप ध्यान रखिएगा इस book के कुछ अंसों के बादे में दहिंदू के एडिटर के दवारा उनसे बात की गई जो उन्होंने वहां पर mention किया किस तरह से government को उन्होंने Article 370 citizenship एक्ट वाला मुद्धा ट्रेड प्रोटेक्शन वाले मुद्धे पर वह गवर्मेंट को defend करते हैं यह गवर्मेंट के बचाओं में आते हैं तो यह भी चीज़ आपको यहां पर देखने को मिलेगी ठीक है getting my point ठीक है आज आप लोगों के comment नहीं देपा रहा हूं ठीक है क् कि basically farmer adaptation की विज़े से थोड़ा सा इंटरेट में दिक्कत आ रही है broadband work कर रहा है पर स्पीरिती प्रोपर नहीं है that's why basically आज में इस चैनल का यूज़ करना पड़ रहा है पर definitely आपको ध्यान से सारा discussion सुनना है काफी सारे चीज़ आपको सीखने को यहां पर मिलेगी ही मिलेगी आगे बढ़ते हैं ठीक है तो इसी discussion को उन्होंने अलग-अलग पार्ट में बाटा है काफी सारे questions यहां पर discuss किये गए उनसे ठीक है तो यह just उनके book के बारे में ठीक है book में उन्होंने जो जो लिखा जो जो डिस्क्राइब किया उनके बारे में उसे यहां पर hint लिया जा र करने के उसके बाद आप देखोगे बाइडन सेट्स न्यू डिमांड्स को रिटर्न टू नुक्लियर डील ठीक है मैंने आपको बोला था इरान की जो पार्लेमेंट ने बैसी कली एक स्टोरी के स्टेप महां पर लिया था कि बैसी करी वह यून सैंक्शन को यह बैसी कि यु पती है जो बाइडन साहब है उन्होंने क्या बोला है ठीक है तो यहां पर वो बोलते हैं यूएस प्रेसिडेंट इलेक्ट जो बाइडन विल इंसिस्ट इरान अग्रीस तू न्यू डिमांड्स इप वांड्स दे यूएस तो रिटर्न टू नुक्लियर डील एन लिफ्ट स जान को जो कुछ शर्ते होगी जो कुछ डिमांड होगी जो यूएसे के द्वारा की जाएगी उनको यहां पर फुल्फिल करना होगा तो यहां पर क्या बोला है यह वोंट्स टू एक्स्टेंड डूरेशन ऑफ रेस्रिक्शन ऑन कंट्री तो सिंपल सी चीज़ है बाइडन इसके जान को यहां पर बेसिकली यहां पर बाइडन एड्मिस्टेशन ने क्लियर किया है कि जो इरान पर रेस्रिक्शन लगाए गई थी उसके फिसाइड मैटीर ने कर जिसके माध्यम से वो न्युकलियर बंद्यार करता है वो अभी और भी पापंदिया नंबी चलेगी ज इरान वुड और एड्रेस मलाइं रीजन एक्टिविटीज ध्यान रखना यहां पर यहां पर बाइडन एड्मिस्टेशन के साथ में बोला जा रहा है उन्होंने बोला है कि बिसिकली इरान जो अपनी प्रॉक्सि मतलब बिसिकली वो सारी कंट्री या बिसिकली वो सारे ग् कंसिडरेशन में लाया जाएगा तो ध्यान रखना कि बाइडन साब ने जो कल में आपको पढ़ाया था उसको लेकर बाइडन साब ने क्या रिप्लाइन किया है बाइडन साब ने बोला है कि इरान को अगर अपने सेंक्शन हटवाने हैं और USA के साथ नुक्लियर डील के पर हटा दिए जाएगे तो ये वी छोटी से चीज़ आपको यहां पर घ्यान रखने ही लखने है चले आगЕ बढ़ते हैं यहां पर आप और वी काकर शाली की अपर देखो यहांपर देख सकते हो दोजार पंद्रा की नुक्लियर डी जिसको नाम से बोला जाता है जॉइंट कॉम्प्रेंसिव प्लान ऑफ एक्षिन और जेसी प्योर गेव इरान डिलीफ जिसने बिसिकली इरान पर लगे प्रतिमत हटा लिये थे ठीक है उसके बद्ले में इरान ने अपनी सारे के सारे नु सब्सक्राइब तो यूएस से फिर इरान की हैल्प नहीं कर पाएगा अभी बेसिकली हमें एक ऐसा वर्ड चाहिए जहां पर धीर दियर नुक्लियर को बढ़ावा दे तो बिसिकली यहां पर उसको नुक्लियर रेस बढ़ाने पर काम नहीं करना है ठीक है तो ध्यान चले आगे बढ़ते हैं उसके बाद एक और इंपॉर्टे न्यूज्स आपको देखने को मिलेगी जहां पर आपको देखने को मिलेगा कि बेसिकली चाइना ने पहली बार भारत के राइस का मतलब काफी सारे डिकेर्स निकल गए ठीक है चाइना बाइस फर्स इंडियर क्योंकि बेसिकली अभी सप्लाइ की कमी है ठीक है तो आप देखोगे चाइना है इंपॉर्टिंग इंडियर राइस फॉर्स टाइम इन एटलिस त्री डिकेर्स मतलब आप सोचो कि कम से कम तीस साल हो चुके हैं चाइना पहली बार भारत के चामल को आयात कर रहा है क्यों है उसका रीजन है क्योंकि थाइनेंड, म्यारमार और वियतनाम से आने वाले चामल पर अभी काफी साली पाबंदिया लगी हुई है सप्लाइ काफी शोट हो चुकी है तो आप देखोगे चाइना पिछले तीस सालों से उसने भारत से कोई चामल नहीं खरीता वो दुआई दे चामल का आयात किया है उसका रीजन है क्योंकि बेसिकली जो चामल पहले चाइना थाइलेंड से म्यारमार से वियतनाम से लेता था उस पर काफी साली सप्लाइ को लेकर रेस्टिक्शन लगी हुई है ठीक है और दूसरा है कि भारत ने एक ओफर भी चाइना को दिया कर डिसक निरियात कहें और चाइना दुनिया का सबसे बड़ा चामल आयातक है ठीकना इंडिया यहां को वर्ट्पर बिगेस्ट आई एक्सपोर्टर और चायना राइस का आयात करता है व्वारत सबस्तितना निरियात करता है आप दिखूगे विजिंग लागबक्व चार मिलियन ट कि भारत के चावन की गुर्वत्ता उतनी अच्छी नहीं है तो आप देखोगे राइस का इंपोर्ट डिस्पाइड पॉलिटिकल टेशन और बॉर्डर डिस्क्यूट आप देख सकते हो ठीक है यह बिसिकली आप देखोगे कि यह एक दूसरा पॉजिटिव लगलप्मेंट है कि चाइना भारत से राइस को आयात कर रहा है उसके पीछे बहुत सारे वीजन्स में आपको बताएं हैं बट हाँ इस गुड़ फोर इंडिया उसके लाव आप देखोगे भारत लगातार जो चाइनीज मोबैल को बें कर रहा है लगातार बिसिकली हमारा इंपोर्ट महां से रिद्यूस कर रहा है भारत तो एंटी चाइना वोर्ड में है और उस समय चाइना का भारत से लेना ठीक है यह मजबूरी हो सकती है बहुत सारे चीज़े आपको देखने को यहां पर मिलेगी तो आपको ध्यान रखना है कि बेसिकली चाइना ने अगर इस स्टेटमेंट आ तो आपको ध्यान होना चाहिए ठीक है कि भारत चाइन का सबसे बड़ा निद्यातय है और चाइना का सबसे बड़ा आया तक है लेकिन चाइना भारत से चामल नहीं खरीता उसके पीछे रिजन यह है वह प्वालिटी इशू बताता है कि भारत के चामल की गुरणता उतनी अच्छी नहीं है तो यहां पर पता होना चाहिए तो यह थोड़ी सी न्यूस की जो मैंने आपको यहां पर समझाई ठीक है अच्छी थोड़ी सी अपको नहीं मिलेगी थोड़ी सी आपको एक्लिकेशन वाइस न्यूस मिलेगी तो उनको भी आप साथ साथ में गवर्ण कीजें तक कि आपको सारी के सारी चीजें समर्ण में आधी रहे उसके बाद जो मैंने आपको बताया था ठीक है सबसे पॉर्ड़न चीज जो हमारी प्रिफजर बायोटेक वैक्सीन है ठीक आप देखोगे एक साल लगबक कोरोना वाइस का खतम हो चुका है आपको बता है दिसंबर के आसपास पहला केस आपको कोरोना वाइस का देखने को को मिला था ठीक है उसके बाद से लगबक एक साल हो चुका है को और एक साल के बाद बिसिकली वैक्सीन को फाइनली इमर्जनसी असुराइजेशन के लिए क्लेर्स मिल चुकी है एक चीज ध्यान रखना यह जो वैक्सीन है यह एमारे ने वाली है ठीक है और डूसरी चीज ह है इसको बिसिकली माइनस सेवंटी डिग्री पर स्टोर किया जाता है और भारत के लिए वैक्सीन इतनी कारगर नहीं है क्योंकि भारत के पास इतनी एडिकुएट स्टोरेज स्टोरेटी नहीं है कि माइनस सेवंटी डिग्री पर स्टोर कर सको और उस वैक्सीन का पांस दि में उन्हें तयार की थी वो इनकी विल्कुल यहां पर तयार है ठीक है और बिसिकरिशन करना एक बड़ा चैलिश वैक्सीन के सामने देखने को मिलेगा ठीक है यह मैं आपको यहां पर दिखा भी देता हूँ आप देखो नॉट टॉप ऑफ इंडिया विस लिस्ट बड़ ओफिशल स्ट्रेक रोलाओ देखो क्या बोला गया है जो पिफजर की बायो एंटेक वैक्सीन है उसके लिए आपको चाहिए माइनस सेवंटी सेलशियस का गोल्ड चेन आपको यहां पर चाहिए और इंडिया ठीक है क्योंकि बैसिकली इस वेक्सीन को इंप्लिमेंट करना बहुत बड़ा टास्क है भारत इस वेक्सीन की तरह भारत को जादा है यहां से कुछ बेनिफेट होने वाला नहीं है तिक इसलिए भारत बेसि वेक्सीन को लेकर वही भारत में ज्यादा कारगर साबित होगी तो इसमें क्या क्या चीज़ आपको ध्यान रखना है यह वेक्सीन है यह कौन से टेक्नोलोजी का यूश किया गया है मेसेंजर आर ने तिक है उसके लाव आप देखोगे भारत में जो एंदाबाद बेस्ट देखोगे यह ग्लोबल विन के रूप में माया जा रहा है कुरे वर्ट के अंदर एक आशा की किरण यहां से जागी है लगबग एक साल कोरोना वाईरस का खतम हो चुका है जिसने लगबग 1.5 मिलियर लोगों की जान यहां पर ले ली है तो ब्रिटेन की जो मेडिसीन हेल् चल रहा था उसमें 30 दिनों के अंदर इसको यहां पर अप्रूबल मिल गई है तो आप देखोगे भारत के लिए तो भारत की स्वरेसी निर्मित वैक्सीन है वही सबसे इंपोर्टेंट आपको देखने को मिलेगी तो ध्यान रखना है पिपजर को सोड़ करने के लिए देखने को मिलेगा दिस्टिबूशन बड़ा चैलेंज है को मिलेगा चली आगे बढ़ते हैं उसके बाद यहां ते सबको समझा रहा है उसके बाद हम चर्चा करते हैं यहां पर ठीक हमारे जो अटोर्णी जनरल साहब जिनका नाम है के के वेनू गोपाले बार कमेंट करके अगर आप बताते हैं कि आपको अटोर्णी जनरल स्टेट देखने को मिलेगा उनका वर्णा आपको कहां पर मिलेगा Attorney General for the Center and Advocate General for the State ठीक है तो यह दोनों आप मुझे बता दीजे यहाँ पर The Indian Express के दर एक article आया जहाँ पर basically Attorney General ने Supreme Court को चीज बोली है कि Supreme Court या Judiciary के अंदर आपको Woman का Representation बढ़ाना होगा तब ही basically जो Gender Sensitive मुद्धे हैं उनका एक अच्छेते solution यहाँ पर हो पाएगा तो आप देखोगे उन्होंने बोला है इसको आप अपने answers में या conclusion में यूज़ कर सकते हो कि there is a high need अब ये काफी important need है greater gender sensitization अमंग members of judiciary अगर आपको gender sensitization चाहिए है तो कुछ ज़्यादा से ज़्यादा member woman का महाँ पर representation होना चाहिए अभी आप देखोगे हमारी judiciary के अंदर woman representation काफी low आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पर रोन ने बोला है KKVNKOPAL साब ने बोला है कि improving the representation of woman in the judiciary ठीक है काफी लंबे समय हो गया लेकिन कभी judiciary में balanced approach देखने को नहीं मिली ठीक है जो काफी सारे से कैसे आपको देखने को मिलेंगे जो sexual violence से related होंगे gender sensitization वाले मुद्धे होंगे वहाँ पर जो woman judge होगी वो काफी बहतर solution लाप आएगी that's why हमारी judiciary को भी gender sensitive होने के आउशकता है तो यह comment आप दिखा सकते हो अपने answers के अंदर कर लिएगा इस मुद्धे को that is very very important ठीक है really highly important है अपने conclusion में लिखीएगा ध्यान लखना यह discussion जो newspaper का देखने को मिल रहा है श्रीप्या factual perspective से नहीं है यह आपका analytical perspective से देखने को मिलेगा जो आपको basically answer writing भी साथ साथ में develop करा आएगा कौन सी जी इसका हाँ पर लिखनी है इसका कुछ data भी यहाँ पर दिया गया data आपको दिखाता हूँ आप देखोगे there are only 80 women judges out of total sexual strength of double 1113 judges in the high court ठीक है basically यहाँ पर देखो कि 1113 जो judges high courts के अदर होनी चाहिए कि किसके साब से ताकि equality या gender sensitive judiciary अभी मात्र 80 women judges ही आपको देखने को मिलेगी पूरी की पूरी high court में बिला ठीक है और basically supreme court में भी आप देख सकते हो total high court और supreme court की बात की जाएं तो लगबक 1113 women judges होनी चाहिए और मात्र भी आपको 80 women judges across India के इंदर देखने को मिलेगी और इसमें भी आप देखोगे out of these 80 women judges there are only two in the supreme court and other 78 are in various high court ठीक है comprising only 7.2% of the total number of judges इस data को सब लोग नो डाउन कर लेंगे लिख लेंगे त्यान प्राइटा क्या है अगर high court plus supreme court दोनों को मिला के बात की जाएं तो बूरे भारत में केवल और केवल 80 women ही judge है ठीक है दोनों में मिला कर और उसमें भी आप देखोगे केवल only supreme court के अंदर 2 women judge है बागी 78 काँ पर लेकने को मिलेगी high court के अंदर है जबकि total कितनी हो ली चाहिए लगबक 1113 position है वो basically high court plus supreme court में मिला कर और women judge है strength के इसाब से लेकिन अभी आप देखोगी total strength है total strength की बात करहूँ high court और supreme court के अंदर total strength 1113 judges की है जिसमें male भी है और female भी है उन में से सिर्फ 80 women judges कहाँ equality आप देखो 80 आपका कितने में से 1113 में से अगर percentage आप निकालो कि तो 7.2% आपको देखने को मिलेगे ठीक है समझ आ रहा है इस examples को use करना कि total supreme court प्लस सारे के सारे राज्यों के high court मिला के 1113 judges है उसमें से मात्र 80 women judges है 2 supreme court में बागी 78 high court में जो की मात्र 7.2% है इसमें भी आप देखोगे 26 courts whose data was access 26 court का जब data लिया गया इसमें supreme court भी है पंजाब हर्याना high court भी है has the maximum strength of women judges 11 out of 85 judges ठीक है उसमें भी क्या है particular कुछ high courts में तो अच्छी strength है particular कुछ high court में ही नहीं ठीक है जैसे आप देखोगे यहाँ पर पंजाब हर्याना में 11 out of 85 बताएगी मद्रेस high court में 9 out of 75 बताएगी ठीक है 8 women बताएगी आपकी बहुत दिल्ली और मॉंबे high court में मिलाकर तो basically कई में तो फिर भी थोड़ी better है बट कई में तो बिल्कुल representation ही नहीं है तो यह सारी चीजे mention आपको करनी है अपने answers के अंदर तो यह आपका answer कितना अच्छा होगा जहां पर आप दिखा रहे हो कि किस प्रकार से जुडिशरी को gender sensitive बनाया जाए किस प्रकार से जुडिशरी के अंदर महिला न्यायदिसों की संख्या को बढ़ाई जाए और data देना और अप reference देना केके वेनुगोपाल साहब का जो भारत के attorney general है क्योंकि यह आदकी सविधानिक निकाय है जो आपको article 76 में बेखने को मिलेगा तो उनका reference दीजिएगा और basically उनकी approach के बारे में बताईएगा कि किस तरह से जो specially आज इतने सारे sexual violence के case आपको देखने को मिलेंगे जेंडर sensitive मुद्ध्य आपको देखने को मिलेंगे लव जेहाद को ले लीजिए ट्रिपल तलाग को ले लीजिए सबरी मला को ले लीजिए यहाँ पर basically आप देखो कि Supreme Court के अंदर 5, 7, 9, 13 आपको woman judge देखने तक को नहीं मिलती कि हाँ particular bench में आपको 7 judges है 9 judges है particular single woman देखने को मिलेगी जो काफी low है इन समुद्धों को समझने के लिए I think getting my point ओके आगे बढ़ते हैं तो यही चीज मैंने आपको यहाँ पर discuss की ठीक है data मैंने आपको दिखा दिया इस data को आप note down कर लीजिएगा ठीक है जो data मैंने आपको दिखाया है इसको आप note कीजिएगा और अपने essay के अंदर और GS के answers के अंदर definitely इसको use कीजिएगा ठीक है आपको काफी अच्छे marks मिलेंगे और last में जब judiciary की आप सारी की सारी चीज़े दिखा रहे तो यह अपना conclusion में दे सकते हैं कि basically judiciary को gender sensitive होना चाहिए मैला judges की संक्या जाब से जाता होनी चाहिए उसके बाद high court की बात करो में करनाट का high court की जो मैंने आपको पहले भी बताया था कि basically अभी जो love jihad वाला मुद्दा काफी चर्चा में देखने को मिल रहा है तो अभी basically करनाट का high court ने यहाँ पर एक चीज़ बोली है adult मतलब 18 plus adults right to marry is a personal choice ठीक है इस fundamental right ध्यान रखना वापस थे करनाट का high court ने वहाँ पर कानून बनने से पहले यह clear कर दिया है यह basically अगर कोई 18 plus है adult है तो साधी करने का अधिकार उसकी personal choice है और यह उसका fundamental right है उसका मौलिक अधिकार है तो ध्यान रखना यहाँ पर करनाट का high court ने क्योंकि करनाट का के अंदर भी कानून को लाने के बात हो रही है MP के अंदर चल रही है UP government ने ordinance पास कर दिया है तो आप देखो an adult individual's right to marry a person of his or her choice is a fundamental right that cannot be denied on the basis of caste or religion जिसको आप किसी जाती किसी धर्म के आधार पर उसको मना नहीं कर सकते यह basically observation करनाट का की high court ने basically वहां की bench ने दी है ताकि यह चीजे सावे की सारी पहले से करनाट का ने clear कर दी है करनाट का अगर यह कानून लाती भी है तो high court उसको क्या कर देगा नलीफाई यहां पर कर देगा तो अब देखो करनाट का high court ने clear कर दिया है liberty regarding the personal relationship जो मेरे व्यक्तिकर संबंध होंगे उनके मामलों में जो स्वत्मत्रता होगी cannot be encroached by anybody वो स्वत्मत्रता को किसी के द्वारा भी प्रतिबंदित या encroachment नहीं किया जा सकता particularly on behalf of caste और behalf of religion तो यह वहां पर clear कर दिया गया है that is a very good sign for our democracy तो ध्याम रखिएगा यह चीज़ वहां पर clear कर दिये कि आप जाती के आदार पर धर्म के आदार पर basically उसकी particular individual freedom को prohibit नहीं कर सकते और नहीं कर सकते तो यह भी चीज़ आपके दिमाग में यहां पर बिलकुल clear होनी चाहिए I think clear होगा यहां तक सब लोगों को ठीक है उसके अलावा भी अगर आपके कोई भी doubt होते है पूरे session के अंदर आप एक बाद comment box के अंदर आपने doubt डाल दीजिएगा आपको doubts के solution में next class में definitely दे दूँगा आपके comment पढ़ूँगा और next जो भी हमाने class होगी कल उसमें आपको सारे के सारे solutions मिल जाएंगे ठीक है चलिए आगे बढ़ते ओके उसके बाद आप देखोगे यहां पर मैं सबसे एक important गुद्धे की बात करता हूँ यह आज basically 3 दिसंबर है और आज basically के लिए एक महत्पूर्ण दिन है दिव्यांग के लिए अब देखोगे आज का दिन जो international day of persons with disabilities जो basically United Nations ने 1902 के अंदर establish किया था ठीक है United Nations ने 1992 में basically एक दिन को celebrate करने की बात की थी December 3 को जिसका नाम है international day of persons with disabilities जिसको आज हम दिव्यांग के नाम से जानते हैं ठीक है इस लोग के माध्यम से इसके लिए भारत में कानून भी बनाया हुआ है ठीक है जो disability act बना हुआ है दिव्यांग को reservation का भी प्राउधान भारत के इस अधिनियम के द्वारा किया गया है लेकिन यहां पर बात की जा रही है ससी थरूर जी का यह article है इंडियन एक्सप्रेस के अंदर जहांपर उन्होंने बात की कि देखो उन्होंने क्या बोली है कि यह समने कानून बना दिया और कानून ने दिव्यांग को अधिकार भी दे दिये कि उनको आउसरों में समानता मिलेगी उनको सारी की सारी चीजे एजीली एक्सेसिबल होगी लेकिन क्या हम डेली प्रैक्टिस के अंदर क्या उनको उनको ऑथिकार दे पाते हैं क्या हमारी सारे की अधिकार दिला पाती हैं तो उसको लेकर एक article लिखा तो अब धेको जब वो article लिखरे हैं सबसे पहले उन्होंन करने के लिए उनके वेलबिंग या उनके कल्यान को प्रमोट करने के लिए बैसिकली उनके लिए समाज में अवरेनेस फैलाने के लिए इस चीज को बैसिकली काफी तवज्जो दी गई तो आपका आज आपको ध्यान रखना है दिसंबर तीन को इंटरनेशनल डे ओफ परसंस के नाम से मनाया जाता है जो United Nations के द्वारा स्टैबलिस किया गया था ठीक है तो यहां पर बैसिकली यहां पर उन्होंने काफी सार एक्जामपर्स भी दिये हैं ठीक है इसमें चीज आपको दिखा देता हूं में ठीक है यहां पर एक सबसे इंपॉर्टन चीज आपको दिख करते हैं बहुत सारी चीज़े हमने बनाई है ठीक है डिजिबिलेटी को लेकर दिव्यांग है वो basically सबसे ज़्यादा किस चीज से सफर करते हैं, उनकी जो गरीब सामाजिक और आर्थी कंडिशन्स होती है, उनका सबसे ज़्यादा उन पर असर पड़ता है, आप देखोगे, लगबग 45% जो दिव्यांग population है, वो illiterate है, असिक्षित है, जो उनके लिए चीजों को और भी ज़्यादा difficult बना देती है, ठीक है, आप देखोगे, उसके अलावा community का, community भी इतनी अच्छी उनको representation नहीं दे पाती, ठीक है, despite vast population of people with disability, भारत में इतने सारे disabled people हैं, बट फिर भी आप देखोगे, 7 दसक हमें बीच चुके हैं, हमारे independence को, लेकिन फिर भी just आप देखोगे, पार्लेमेंट के अंदर उनका representation काफी कम है, state assemblies के अंदर उनका representation काफी कम देखने को मिलेगा, तो उनका basically अभी भी वो सारा का सारा discrimination वो लोग face करते हैं, जबकि government ने कानून बना दिया है, reservation दे दिया है, ठीक है, फिर भी basically जब तक हम practically उनको सारी चीज़ें नहीं दे पाते एक्ट का नाम भी लिखा हुआ है, the rights of persons with disability act 2016, ठीक है, the rights of persons with disability act 2016, ठीक है, with disability act 2016, ठीक है, इनको reservation का प्राउधान भी मिला हुआ है, disability act 2016 के अंदर इस act को बनाया गया था, ठीक है, तो उसको लेकर आज उन्होंने सारी की सारी चीज़ें बताई हैं, काफी सारे reference दिये हैं, ठ इसे आपने तारे जमी पर देखी होगी, बर्फी देखी होगी, जहां पर basically Hollywood में, Bollywood में movies के माध्यन से उनको एक limelight में लाया जाता है, ताकि basically awareness बढ़े, society उनके लिए strongly आके हो के खड़ी हो, आप देखो कि Paralympics भी organize करवाया जाते हैं, Paralympics किसके लिए होते हैं, especially आपक सारी, ताकि respect मिले, society उनको recognize करें, ठीक है, वो अपने उपर एक proud feel कर सके, that's why यह सारी चीज़े आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है, I think यहां तक समझ आ रहा है सब लोगों को, तो this is about the international day of persons with disabilities, इसको लेकर एक article आया था, mention कीजिएगा, आप अपने answers के अंदर mention कर स सकते हैं, reservation के provision के बारे में mention कर सकते हैं, अपने essay के अंदर movies के बारे में mention कर सकते हैं, जो तारे जमी पर बरफी का mention किया गया है, पेर Olympics एक important event है, जो basically उनको पूरे worldwide recognition देता है, ठीक है, तो इन सारी चीजों का आप mention कर सकते है, society के perspective से, उसके बाद basically आपन बात करते हैं, यह पहले, जो हमारा farmers वाला बात चल रही है, उसके हम लगाता है, discussion करी रहे हैं, ठीक है, तो उससे पहले एक छोटा सा अपन discussion कर लेते हैं, अफगान government और Taliban के बीच की, जो peace deal के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया था, जिसकी मध्यस्ता की गई थी USA के द्वारा, ठीक है, तालीबान और अफगान government के बीच में peace deal है, जो अफगानिस्तान की stability के लिए काफी important है, तो आप देखोगे, अफगान government and Taliban representative, ठीक है, अफगान की government और Taliban के representative ने Wednesday को एक statement जारी किया, और basically उन्होंने बोला, कि एक प्रारंभिक deal, basically एक sign हो चुकी है, जो एक peace talks के रूप में, एक सांती वारता के रूप में आपको देखने को मिलेगी, और basically यह पहला written agreement है, उन्नीस सालों के अंदर, तालीबान के बीच में और अफगान government के बीच में, और basically United States के द्वारा इसका स्वागत किया गया, ताकि basically इस पूरे region को stabilize किया जा सके, तो ध्यान रखना, this is a very very important step, चाहे भारत के perspective से हो, क्योंकि अफगानिस्तान के stability भारत के लिए भी उतना ही मायने रखती है, ठीक है, तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, the agreement comes after months of talks in Doha, encouraged by the US despite the ongoing violence, ठीक है, तो ध्यान रखना, USA ने भी काफी बड़ी भूमी का निबाई है, अफगानिस्तान और तालि Taliban के बीच में साइन हुआ है, जिस पूरे region के लिए peace or stability यहाँ पर लेकर आएगा, ठीक है, इसके बारे में मैंने discuss भी किया था, आपको सारी की सारी चीजे बताई थी कि Taliban का कितना बड़ा रोल है, ठीक है, और basically आप देखोगे, यहाँ 2001 के अंदर, US के, US ने Taliban को यहाँ से basically power से हटा दिया था, यहाँ की basically Osama Bin Laden को यहाँ पर मार दिया था, उसके बाद आप देखोगे, कि किस प्रकार से अफगानिस्तान के अंदर, parliamentary government आती है, धीरे धीरे positive developments होते हैं, बड़ तालिपान लगातार यहाँ पर government के खिलाब counter efforts लेता रहा है, finally, एक peace deal sign होना, बहुत important इस region के लिए peace or stability को लेकर, तो यह agreement basically जो दो हा, कतर की capital है, वहाँ पर यह वारताय स्टार्ट हुई थी, USA ने काफी ज़्यादा इसको encourage किया था, ठीक है, तो यह that is more, most important, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए, आप से पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए, ध्यारक न लिखा हो है, पहला return pact है between two parties, in 19 years, किसके किसके बीच में, अफगानिस्तान और तालिबान के बीच में, ठीक है, जो बहुत important role यहाँ पर play करेगा, ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, उसके बात, जो इरान के प्रेसिदेंट सहाब है, हसन रोहानी, उन्होंने basically, ठीक है, इरा scientist को मार दिया गया था, कली मैंने आपको बताया था, और उसमें basically इरान ने बोला था कि इसराइल का, साओधी का काफी बड़ा हाथ है, ठीक है, तो आप देखो, इरान's President Hassan Rouhani on Wednesday day expressed his opposition to a bill approved by Parliament, ठीक है, the previous day to suspend UN inspection and boost uranium enrichment, जो कल मैंने आपको बताया था कि इरान की Parliament ने एक bill को approve किया है, जो basically बात कर रहा है कि United Nation जो inspection करता है, उसको basically हटा दिया जाएगा, और वापस से इरान uranium enrichment start करेगा, वापस से nuclear facilities को renew करना start करेगा, आपको पता है 2015 के उस agreement में ये बात की गई थी, अब इरान इन सब चीजों को नहीं करेगा, लेकिन basically संसद ने बोला था कि अग प्रेसिडेंट हसन रोहानी साब ने, ठीक है, और basically जो मैंने कल आपको बताया था कि इरान के एक scientist को मार दिया गया था, उसमें उन्होंने इसराइल और साओधी का हाथ बताया था, तो वापस से इस region में tensions होना start हो गई थी, ठीक है, इस bill में ये वारता की गई थी, कि जो United Nations का inspection है, उसको suspend कर देगा, and require the government to resume enrichment uranium to 20%, ठीक है, अगर European nations fail होते हैं, उसको sanctions लगे रहते हैं, तो उसकी पूरी की पूरी oil और banking economy, पर कली मैंने आपको बताया था, इरान ने बोला है कि उसके oil sector पर लगे प्रतिबंद हटा लिए जाए, और banking sector पर लगे प्रतिबंद हटाये ज आप लोगों को यह सारी चीज़े यहां पर बता दी, उसके बाद एक कल का argument था, हमारा जो कल का बचा हुआ था, चाइना और पाकिस्तान के बीच में military deal साइन हुई है, मैंने आपको बोला था कि चाइना और पाकिस्तान काफी close आ रहे हैं, ठीक है, तो जो people's liberation army है, ठीक है, पाकिस्तानी लीडर्स, calls for higher level ties to jointly cope with various risks, तो आप देखोगे, चाइना और पाकिस्तान ने एक नया military memorandum साइन किया है, ठीक है, और बिसिकली जो उनकी close relationship है, उसको एक और नया आयाम देने की इन्होंने यहां पर आप देखोगे, एक नया आयाम दिया है, तो चाइना के defense minister and people's liberation army, PLA के general, ठीक है, वो basically इनकी अद्धिक्स नामे military agreement यहां पर sign हुआ, ठीक है, तो basically यह दिखाता है, कि किस प्रकार से, क्योंकि बहुत सारे regions आपको देखने को मिलेगे, जैसे कि CPAC वाला part आप देखोगे, ठीक है, पाकिस्तान occupied कस्मीर वाला part देखोगे, आपने पता होन चाहिए कि बलतिस्टान को एक नई प्रोविंस के रूप में पाकिस्तान डिकले करना चाहरा है, उसके अलावा जो काफी सारे border dispute है, नेपाल को लेकर हो, ठीक है, क्योंकि basically काला पाने का dispute भी अभी काफी जदा lime light में रहा था, भारत में, भारत के जो basically आपको पता होना चाह ठीक है, उसके अलावा यहाँ पर आपको नेपाल के काला पाने का dispute का mention मेंशन मिल जाएगा, ठीक है, चाइना, सौथ चाइना सी वगेरा का mention यहाँ पर मिल जाएगा, तो इन सब चीज़ों का mention आपको देखने को मिल जाएगा, कि basically भारत पर क्या impact हो सकता है, चाइना, पाक ठाई corporation organization, तो reasonable priorities के नाम से एक article कल दे हिंदू के अंदर आया था, जहाँ पर बोला था कि SEO किस तरह से भारत के geopolitical balance के लिए और reasonable engagement के लिए काफी काफी महत पूर्ण है, उसी चीज़ को लेकर यह article आपको देखने को मिलेगा, भारत को लगबग 3 साल हो चुके हैं, 2017 में, भारत तीन साल complete हो चुके हैं, भारत 8 nation SEO, मतलब जहाँ पर कितनी member countries है, 8 देश आपको देखने को मिलेंगे, इंडिया ने basically host भी की थी SEO की, जो government की meeting थी है, heads of government की meeting थी पहली बार और Monday को, ठीक है, और मैंने आपको बताया भी था, हमारे वेंकिया नाइडू जी साब ने वहाँ पर लेकर, cross border terrorism को किस परकार से रोका जाए, United Nations के principle को किस परकार ensure किये जाए, उन सब के बारे में यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, देखो, cross border terrorism के बारे में वारता की थी कि सीमा पार आतंगवाद, state terrorism जो basically आपका यहाँ पर indirectly इसारा किया गया था, पाकिस्तान को के उपर, कि किस परकार से particular state आतंगवाद को बढ़ावा देते हैं, जम्मु एंड कस्मीर का reference यहाँ पर लिया गया था, ठीक है, तो यह सारी चीजे, basically क्योंकि SEO काफी बड़ा important माध्य में, क्योंकि पूरा का पूरा region, Russia है, China है, India है, पाकिस्तान है, और 4 most important central Asian countries आपको यहाँ पर दे चीजे, यहाँ पर आप देखो, इसको पाकिस्तान से relate किया गया है, anti-terrorist structure के बारे में चर्चा की गई है, ठीक है, चाइना का जो belt and road initiative है, जिसको आप O, B, O, R के नाम से भी जानते हो, one belt, one road policy के बारे में चर्चा की गई है, ठीक है, उसके अलावा, यहाँ पर Asia and NATO, जिसके के बारे में अपने बात की थी, यह बिसिकली अपन बोल रहे थे, quad के बारे में, ठीक है, जो छोटे-चोटे regional organization के बारे में, BBIN, BBIN के अंदर बंगलादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल, BBIN के अंदर आपको बंगलादेश, ठीक है, बूटान, यह बिसिकली connectivity का project था, बं करने लिया, तो यह पूरा का पूरा regional structure है, ठीक है, यहाँ पर, जब आपसे पूछा जाएगा, regional level पर क्या-क्या दिक्कते हैं, तो regional level पर, जो regional आपके institutions है, उनका example आपको देना पड़ेगा, ठीक है, regional level पर जो, चाहे आपका cross border terrorism है, ठीक है, ठीक है, चाहे आपकी जो particular countries की important vehicle या काफी important माध्यम सामिल हो सकता है, that's why इस reason को यहाँ पर promote किया जा रहा है, ठीक है, यह चीज़ आपको clear होनी चाहिए, and last thing, ठीक है, last आज का पर discuss कर रहे है, democracy के बारे में, जो कल मिन आपको बताया था, कि किस तरह से democracy का decline आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है, यह जो दसक से, पिछले 10 सालों का especially example दिया गया है, यहाँ पर यह सारी चीज़े बताई गई है, democracy report 2020 के अनुसार, ठीक है, जो prepare की गई थी, we democracy institute के द्वारा, जहाँ पर बोला, कि भारत के अंदर जो democratic values है, वो लगातार पिछले decade से घरती जा रही है, ठीक है, आप देखोगे, और यहाँ पर BCP government का especially example दिया, कि 2014 से तो और ज़्यदा regression स्टार्ट हुआ, when BCP led NDA government formed, ठीक है, यह इस reports के अंदर आपको सारी चीज़े देखने को मिलेगी, इसमें सबसे important चीज़े देखने को मिली, जो नागरिक आजादी है, civil liberties है, उसका कम होना, ठीक है, freedom का basically स्वतंतरता का कम होना, ठीक है, क्योंकि यह democracy की सबसे बड़ी विसेस्ता है, नागरिक आजादी, freedom basically, यह बहुत important tenets आपको देखने को मिलेंगे, तो यहाँ पर यह सारे example दिये गए, कि democracy में decline देखने को मिला, क्या-क्या reasons उसके पीछे थे, ठीक है, इस index के अंदर किन of expression को लेकर, संग बनाने की स्वतंतरता, नागरिक आजा दी, इन सब को यहाँ पर cover किया जाता है, ठीक है, उसके बाद यहाँ पर देखो, कि basically कई सारे ऐसे example दिये गए, कि emergency से भी बुरी situation देखने को यहाँ पर मिली, ठीक है, जिसे कि academic freedom index के बारे में बात की गई, civil liberties के बा of democracy in India, यह basically आप कैसे कह सकते हो कि भारत में लोगतंतर का पतन हो रहा है, तो सिर्फ यह बोलने से काम नहीं चलेगा, कि भारत के संस्तानों की सुनता चिनती जा रही है, आपको reference लेना पड़ेगा, कि age per democracy report 2020, हमारी जो लोगतंतर report 2020 के अनुसार, जहाँ पर उन्होंने जिक् से तो और भी ज्यादा version situation देखने को मिली है, नागरिक आजाती का छिनना, academic freedom का कम होना, ठीक है, यह सब चीज़े आपको यहाँ पर दिखाने ही पड़ेगी, जैनके का case यहाँ पर especially दिखाया गया है, जो अब तक का भारत का सबसे बड़ा, सबसे लंबा internet shutdown रहा था, तो त basically काफी important role play करते हैं, democracy की quality को लेकर, ठीक है, वो लगाता decline हो है, चाया आपकी civil liberties हो, चाया आपकी academic freedom हो, वो basically भारत में emergency period से भी low देखने को मिली है, मतलब इतना decline तो भारत में जब 1935 से 77 के दसक में emergency लगी थी, तब भी नहीं था, उससे जादा, आप देख सकते हो, यह पू quality है, democracy की ओ लगाता decline देखने को मिलेगी, तो यह सारी चीज़ें आप यहाँ पर अपने answers के अंदर दे सकते हो, ठीक है, आज का तो time हो चुका है, बट फिर भी मैंने आपको यह बता दिया है, question लिखने के लिए, इसको basically आप अपने copy के अंदर लिख लेना, कि यह कुछ points नाम मत लिखिए, आप directly लिख दीजिए, कि democracy report 2020 के अनुसार भारत में पिछले एक दसक के अंदर, जो हमारी democracy के main ideals है, चाए नागरी का जादी, चाए academic freedom में भारी गिरावट देखी गई है, और इस report के अनुसार ऐसा बताया गया है, यह emergency period जोड़नी 75 से 70 के बीच में था, उससे भी ज्यादा गिरावट का देखने को मिलता है, तो party का नाम मत लिखिए, आप follow करिए, बुद्धा का middle path बचके निकल जाएए, आप democracy index को बिना party के define करके यहाँ पर लिख सकते हैं, तो आपको वो doubt भी खतम हो जाएगा, किसम particular party के बारे में बात करें नहीं करनी, आप plus के subscription के बहुत सारे आपको benefit मिलेंगे, 10% का instant off मिलेगा और UPC category के अगर आप subscription लेते हैं, तो मेरी personal mentorship आपको throughout your preparation अवेलेबल रहेगी, जादा से जादा लोगों को share करते रहेए, ठीके, आज का edition, comment करके बताईएगा, आपको कैसा लगा, ठीके, क्या-क्या चीज़े आप Thank you very much, revise करते रहेगा तक कि सारीफ की सारी चीज़े आप समझ सके, so thank you very much to all of you, thank you guys